जय हिंद दोस्तों, वेलकम है आपका Vijaypath Defence Education में। Himachal Pradesh की करंट अफेयर की सीरीज़ में आपका वेलकम है। आज है 28 अगस्त 2021। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे Himachal Pradesh के डे टू डे के करंट अफेयर, जिसमें 5 क्वेश्चन 5 मिनट की आपकी क्लास रहेगी। सो आज की वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एच पी आर सत्ताईस पचानवे किस फसल का नाम है? तो आपको यहाँ पे बताना है कि H P R twenty seven ninety five किस फसल का नाम है। तो हिमाचल में मुख्य रूप से फसल ये उगाई जा रही है। हाल ही में इसकी रिसर्च जो है वो जारी की थी, अ, कृषि विश्वविद्यालय Palampur ने, और ये एच पी आर सत्ताईस पचानवे जो है ये एक मुख्य रूप से चावल की फसल है, जिसको हिमाचल के साथ साथ अभी जो है वो मणिपुर के क्षेत्रों में भी उगाया जा रहा है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए बनता है, फसलों से रिलेटेड क्वेश्चन इंपॉर्टेंट आपके लिए रहता है। नेक्स्ट वन है, हिमाचल प्रदेश टेक्निकल यूनिवर्सिटी के वर्तमान कुलपति कौन हैं? तो वाइस चांसलर कौन है एच पी टी यू के? तो उनका नाम है अनुपम कुमार ठाकुर। अनुपम कुमार ठाकुर जी जो हैं वो हिमाचल प्रदेश टेक्निकल यूनिवर्सिटी के, जो कि हमीरपुर में स्थित है, उनके वर्तमान या प्रेजेंट वाइस चांसलर हैं। उनके कुलपति जी का नाम जो है वो है अनुपम कुमार ठाकुर। बात करते हैं हिमाचल प्रदेश टेक्निकल यूनिवर्सिटी की। हिमाचल के हमीरपुर जिला में स्थित है और इसकी स्थापना की गई थी 2010 में। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट वन है, हाल ही में किसानों के लिए कृषि विश्वविद्यालय Palampur ने कौन सी सुविधा शुरू की है? Which facility has recently been started by Krishi Vishwavidyalaya Palampur for the farmers? तो हाल ही में सी एस के जो यूनिवर्सिटी है Palampur में स्थित है, उन्होंने किसानों के लिए समर्पित किसान पोर्टल नामक एक योजना जो हो वो स्टार्ट की है। उसके तहत जो है किसान अपनी समस्या जो है वो वहाँ पे रख सकते हैं। सी एस के की बात करें तो हिमाचल प्रदेश के Palampur में ये स्थित है और इसके वर्तमान जो कुलपति हैं, वाइस चांसलर हैं, उनका नाम है एस के चौधरी। याद रखना है आपको। नेक्स्ट वन है, हिमाचल के मंडी संसदीय क्षेत्र के साथ कितने विधानसभा क्षेत्र के उपचुनाव होने वाले हैं? तो हाल ही में मंडी जो हमारा संसदीय क्षेत्र है उसके साथ कितने ऐसे विधानसभा क्षेत्र हैं जहां पे उपचुनाव होने वाले हैं, जहां पे एम एल एस की सीटें जो हैं वो खाली हैं, वहां पे दोबारा से इलेक्शन होने हैं, तो वो हैं हमारे स्थान टोटल तीन। मंडी से जो हैं वो रामस्वरूप शर्मा जी की डेथ हो गई थी, तो वहाँ पे उनकी पोस्ट जो है वो अभी तक खाली है। और बाकी तीन पोस्टें जो हैं, अ, एक है जुब्बल कोटखाई से, दूसरी है अर्की से और तीसरी है हमारी फतेहपुर से, जिसमें वीरभद्र सिंह, नरेंद्र बरागटा और केवल सिंह पठानिया की पोस्ट जो है वो खाली है। तो हाल ही में विधानसभा में जो है वो तीन उपचुनाव होने वाले हैं।
नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय महत्व की रेणुका बाँध परियोजना के लिए कितने करोड़ की राशि केंद्र सरकार द्वारा दी गई है? How many crore has been released by the central government of for the Renuka dam project for national importance. तो काफ़ी बड़ी बात है ये, राष्ट्रीय महत्व की जो रेणुका बाँध है हिमाचल में ये स्थित है, उसके लिए केंद्र सरकार ने दस पॉइंट बासठ करोड़ रुपए की राशि जो है वो हिमाचल सरकार को प्रदान की है। और इसका निर्माण जो है वो Himachal Pradesh power corporation limited के द्वारा जो है वो किया जा रहा है। और सबसे इम्पोर्टेंट इस क्वेश्चन से बनता है कि कितने मेगावाट की ये पैदावार करेगा, तो 40 मेगावाट की जो है ये पैदावार करेगा। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि रेणुका बाँध परियोजना हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले में स्थित है। मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। सो आज की वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। श्योर बैच आप हमारे साथ स्टार्ट कर सकते हैं। बेसिक फाउंडेशन का ड्यूरेशन रहेगी एक साल के लिए और कवर करवाएगा आपके आने वाले सभी स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट एग्जाम्स को। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। आप हमें सोशल मीडिया के ऊपर भी फॉलो कर सकते हैं। व्हाट्सएप ग्रुप के साथ आप ज़रूर जुड़ें जिसमें डे टू डे के current affair, PDF, study materials और नोट्स आपको प्रोवाइड करवाए जाते हैं। सो मिलेंगे जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।